इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Ketanov DT 10 milligram tablet का इस्तेमाल मध्यम से गंभीर दर्द के कम समय वाले इलाज के लिए किया जाता है। यह प्रभावी रूप से दर्द, सूजन और बुखार को कम करता है। इसका उपयोग हल्के या लंबे समय तक दर्दनाक स्थितियों के लिए नहीं किया जाना चाहिए। Ketanov DT 10 milligram tablet को आपके डॉक्टर द्वारा सलाह के अनुसार खुराक और अवधि में लिया जाना चाहिए। पेट खराब होने से बचाने के लिए इसे भोजन के साथ लेना चाहिए। इसे लेने से पहले इसे एक गिलास पानी में घोल लें। अगर आपको हृदय रोग या स्ट्रोक का कोई इतिहास है तो अपने डॉक्टर को सूचित करें। उल्टी, पेट दर्द, जी मिचलाना और अपच इस दवा के कुछ सामान्य दुष्प्रभाव हैं। यह चक्कर आना, उनींदापन या दृश्य गड़बड़ी भी पैदा कर सकता है। लंबे समय तक उपयोग से गंभीर जटिलताएं हो सकती हैं, जैसे पेट से खून बहना और गुर्दे की समस्याएं। यदि आप लंबे समय तक इलाज के लिए यह दवा ले रहे हैं तो आपका डॉक्टर नियमित रूप से आपके गुर्दा समारोह, यकृत समारोह और रक्त घटकों के स्तर की निगरानी कर सकता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।